आज मैंने बनाया है सूजी और आलू का इस्तेमाल करके एकदम अनोखा नाश्ता। इसको आप बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके दे सकते हैं। छोटी मोटी पार्टी के लिए बहुत ही अच्छा snacks है ये और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं और मैदा खाना अवॉइड करते हैं तो आज की ये जो रेसिपी है आप सबके लिए एकदम परफेक्ट है। तो चलिए आज हम साथ में मिलके इस टेस्टी और अनोखी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम एक पैन में डालेंगे चार चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं।
तेल यहाँ पर गर्म हो गया है तो इसमें डालेंगे हम ये आधा चम्मच जीरा और जीरे को थोड़ा सा तड़का लेंगे। जैसे ही जीरा तड़क जाएगा तो फ्लेम हम लो करेंगे और इसमें डालेंगे मसाले। तो हम बीच में मसाले डाल देते हैं क्योंकि अगर तेल में इधर डाल देंगे तो जल जाएंगे। तो ये आधा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। अच्छे से मसालों को मिला देते हैं। और अब हम इसमें तीन उबले हुए आलूओं को ऐसे फोड़ के डाल देंगे। साथ ही साथ इसमें डाल देंगे हम टुकड़ों में कटा हुआ 50 ग्राम पनीर, एक चम्मच नमक। सारे मसालों को हम अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को मिलाने के बाद इसमें डाला है मैंने ये एक चम्मच अमचूर पाउडर और डाल देंगे खूब सारी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। मिलाते हुए गैस को हम बंद कर देंगे और इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। इस मिक्सचर को निकाल कर मैं एक बाउल में रख लेती हूँ। और इसको कर लूँगी रूम टेम्परेचर पर पूरी तरीके से ठंडा। यहाँ पर ये जो पैन है हम इसी का इस्तेमाल करेंगे। तो पैन में डालेंगे हम दो कप पानी, साथ ही साथ डाल देंगे एक कप सूजी। यहाँ पर ये जो मेरी सूजी है थोड़ी मोटी वाली है और डालूंगी आधा चम्मच नमक। नमक ध्यान से ही डालें क्योंकि हमने स्टफिंग में भी नमक डाला हुआ है, इसलिए यहाँ पर नमक थोड़ा ध्यान से डालेंगे। और सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिलाएंगे और इसको हमें अच्छे से गाढ़ा होने तक पकाना है, यानी सूजी को हमें एकदम गाढ़ा डो की तरह करना है। पानी यहाँ पर सूजी वाला थोड़ा सा गर्म हो गया है तो इसमें मैं ये दो चम्मच शुद्ध देसी घी डाल रही हूँ और अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए आप, सूजी यहाँ पर एकदम गाढ़ी होने लगी है। बस इसको हम ऐसे ही लगातार चलाएंगे और चलाते हुए इसको एकदम गाढ़ा करेंगे। ये देखिए सूजी एकदम गाढ़ी हो गई है, एकदम प्रॉपर तरीके से ये थिक हो गई है। गैस को बंद करेंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और इसको कर लेना है हमें रूम टेम्परेचर पर पूरी तरीके से ठंडा। ये यहाँ पर हमारा जो मिक्सचर है हल्का सा ठंडा हो गया है। इसको हमें पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है, नहीं तो ये अच्छे से मलेगा नहीं। अब हमें इसको हाथों की मदद से अच्छे से चिकना करना है और एकदम डो की तरह करना है। साथ ही साथ इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे और डालकर इसको अच्छे से गूँथेंगे।
तो यहाँ पर सूजी को हमें तब तक अच्छे से गूंथना है जब तक ये जो सूजी है अच्छे से चिकनी ना हो जाए और प्रॉपर डो की तरह ना हो जाए। ये देखिए, एकदम आटे की तरह लग गई है ये, लग रहा है कि बिल्कुल ये मैंने आटा लगाया है। तो यहाँ पर सूजी में से मैंने पोर्शन लिया है और इसको थोड़ा सा ऐसे पतला कर लिया है। पतला करने के बाद इसके बीचों बीच हम रखेंगे तैयार की हुई स्टफिंग इस तरीके से। और स्टफिंग को रखने के बाद इसको हमें अच्छे से बंद कर देना है। तो स्टफिंग को दबाते हुए इसको हमें अच्छे से बंद कर देना है और इसकी गोल गोल बॉल बना के तैयार कर लेनी है। ये देखिए इस तरीके से ये मैंने यहाँ पर एक बॉल बना ली है। तो सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके मैं पहले थोड़ी सी बॉल्स बना के रख लेती हूँ, उसके बाद इसको तलूँगी। तो ये हो गई है यहाँ पर थोड़ी सी बॉल्स बन के तैयार। साथ ही साथ तेल भी यहाँ पर अच्छे से गर्म हो चुका है, तो गरम गरम तेल में हमें बॉल्स को डाल देना है और इनको हमें अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि इनका कलर अच्छे से चेंज ना हो जाए। तो बीच बीच में हम ऐसे उलट पलट देंगे और उलटते पलटते हुए इनको अच्छा सा गोल्डन क्रिस्पी कलर का करेंगे। इनको तलने में लगभग पाँच से छः मिनट लगते हैं। ये देखिए छः मिनट बाद हमारी कचौरी बनके तैयार हो गई है। देखिए कितनी बढ़िया बनी है और इनका जो टेक्सचर है ना वो भी एकदम परफेक्ट आया है। तो इनको मैं तेल से निकाल कर रख लेती हूँ एक प्लेट में और सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके और कचौरियाँ तल के तैयार करके रख लेती हूँ। इन कचौरियों को सर्व किया है मैंने टमाटो केचप और हरी चटनी के साथ। एक कचौरी मैं आपको फोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितनी ज़्यादा खस्ता बनी है, बहुत ही मस्त एकदम परफेक्ट कचौरी बनके तैयार हुई है। तो आप भी मेरे बताए हुए तरीके से इन suji ki kachori को ज़रूर ट्राई करें। आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएँ। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।